कैसा भी श्वास चलता हो, कैसी भी हाँफनी आती हो, एक बार लेने से ही तुरंत आराम मिलता है। नमस्कार दोस्तों, अगर आपको बार बार खांसी चलने की समस्या हो रही है, खांसते खांसते आपके सीने में दर्द होने लगता है, आपके गले में खिचखिच और सीने में बलगम बनता है, छाती में कफ जकड़ा रहता है, बार बार आपको सर्दी, जुकाम और एलर्जी हो जाती है, तो घबराए नहीं। आज मैं आपको एक ऐसा ज़बरदस्त नुस्खा बताऊंगा जिसको लेते ही पहले दिन से अस्थमा, श्वास चलना, हाँफनी और कफ और खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। तो आइए जानते हैं इस दिव्य नुस्खे को कैसे बनाना है और कैसे सेवन करना है। तो देखिए व्यूअर्स, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको आठ प्रकार की औषधियाँ लेनी है, जिसमें से है सौंठ, काली मिर्च, इलायची हरी, दालचीनी, मुलैठी लकड़ी, काकड़ा सींगी, हरड़ छोटी और अंतिम औषधि है गुड़ देसी केमिकल फ्री, केमिकल वाला नहीं लेना। अब आइए जानते हैं इन औषधियों की पहचान और इनकी मात्रता। तो देखिए, ये है सौंठ, आपको इसमें ऐड करना है सौंठ 20 ग्राम। ये है काली मिर्च, आपको इसमें ऐड करना है काली मिर्च 10 ग्राम। यह इलायची, इलायची के दाना लीजिए, आपको लेना है 10 ग्राम। यह है दालचीनी, आपको इसमें ऐड करना है 5 ग्राम। यह है मुलैठी, आपको लेना है 30 ग्राम मुलैठी। यह है काकड़ा सींगी, आपको लेना है 30 ग्राम काकड़ा सींगी। यह हरड़ छोटी, थोड़ा भून लीजिए, आपको लेना है 10 ग्राम। यह है गुड़, तो 200 ग्राम आपको गुड़ लेना है। अब देखिए, नुस्खा बनाने के लिए वीडियो में बताई गई सभी औषधियाँ मात्रा अनुसार ले लीजिए और इनको अच्छे से साफ़ सुथरा कर लीजिए ताकि इसमें धूल मिट्टी कोई अनावश्यक चीज़ न रहे। और ये सभी जड़ी बूटियाँ ए वन क्वालिटी की और असली होनी चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। फिर जब ये सभी जड़ी बूटियाँ आप इकट्ठी कर लें, एकत्रित कर लें, तो इन सभी जड़ी बूटियों को किसी मिक्सी में डाल करके या फिर इसे खरल मूसल में डाल करके अच्छे से महीन से महीन चूरन कर लीजिएगा, कूट पीस करके। जब ये महीन से महीन चूरन हो जाएगा कुछ इस तरीक़ा से, तो फिर इस चूरन को आप कपड़े में डालिए और कपड़े में डाल करके अच्छे से कपड़छन कर लीजिएगा। कपड़छन किया हुआ चूरन कुछ इस प्रकार से नज़र आता है। तो फिर आपको करना क्या है, आपको इस चूरन को साइड में रख देना और एक बर्तन लेना है। बर्तन में आपको 200 ग्राम जो गुड़ बताया वो गुड़ डाल देना है और इसमें पानी ऐड करना है। उस पानी को आप अच्छे से उबालना है और अच्छे से बॉयल करना है। और जब ये पक कर के चाशनी नुमा शुरू हो जाए, थोड़ा चाशनी नुमा हो जाए तो इसे नीचे उतारिए और वह चूरन जो आपने बनाया था इस चाशनी में डाल दीजिएगा। डालने के बाद इसे चम्मच से अच्छे से मिक्स करिएगा, बस आपकी चाशनी बनकर तैयार हो चुकी है। तो ये देखिए व्यूअर्स, ये बहुत ही अच्छी चाशनी बन गई है आपके अस्थमा के लिए, दमा के लिए, श्वास के लिए। अब आइए जानते हैं इस चाशनी को कैसे सेवन करना है। तो सेवन करने से पहले अगर आपको बार-बार खांसी बनती है, अगर आपको दमा अस्थमा हो गया है, अगर आपको हाँफनी चलती है या फिर आपकी सांस फूल जाती है, बलगम बनता है, सीने में दर्द होता है, कफ जकड़ा रहता है, तो इन सभी समस्याओं में सबसे पहले परहेज। तो परहेज में आप ज़्यादा तेल मिर्च मसाला नहीं सेवन करें, ज़्यादा बाहर का कोई चीज़ प्रयोग ना करें, साथ ही ठंडी चीज़ें जैसे कि छाछ, दही, कोल्ड ड्रिंक, इन चीज़ों का प्रयोग ना करें। फिर इसे सेवन कैसे करना है वो समझ लेते हैं। देखिए, आपको इसे खाना खाने के एक घंटे पहले या खाना खाने के आधे से एक घंटे बाद सेवन करना है। आप थोड़ा सा लीजिए आधी चम्मच और इसे इस प्रकार से लेकर के और सिंपली से चाटिए चाटिए, लेकिन ऊपर से पानी नहीं सेवन करना है, आप इसे चाटना है खाली। 10 से 15 मिनट या आधे घंटे तक पानी प्रयोग नहीं करना। ऐसा अगर करेंगे ना तो जो बलगम जमा रहता है गले में, जो खिचखिच होता है, जो हाँफनी आती है, अस्थमा होता है, श्वास फूलती है, खांसी चलती है, इन सभी में बड़ा ज़बरदस्त काम करता है। तो ये छोटी सी जानकारी है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा है ना तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।